दोस्तों, हिंदू धार्मिक ग्रंथों के अनुसार रामसेतु एक ऐसा पुल है जिसे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने वानर सेना संग लंका पहुंचने के लिए बनवाया था। यह पुल भारत के रामेश्वरम से शुरू होकर श्रीलंका के मन्नार को जोड़ता है। दोस्तों, श्री राम का सेतु एक ऐसी कहानी है जिसे लोग विज्ञान का हवाला देकर फसाना मानते थे, लेकिन कुछ समय पहले ही अमेरिकी साइंस चैनल ने यह दावा किया कि रामसेतु वाकई मौजूद था और इसे रामायण काल से संबंधित बताया गया। उनका कहना है कि रामेश्वरम और श्रीलंका के बीच बहुत से ऐसे पत्थर मौजूद हैं जो करीब सात हजार साल पुराने हैं। कुछ लोग इसे धार्मिक महत्व देते हुए ईश्वर का चमत्कार मानते हैं, तो वहीं अमेरिका के इस प्रमाण के बाद यह एक राजनीतिक मुद्दा बन गया था। दोस्तों, रावण का वध करने के लिए जब भगवान श्री राम लंका पहुंचे तो उनके लिए सबसे बड़ी समस्या थी रावण की लंका तक पहुंचना। इसके लिए भगवान श्री राम जी को इस समुद्र को पार करना था। इसके लिए भगवान राम ने रामसेतु के निर्माण की योजना बनाई। रामसेतु के निर्माण हेतु जब भगवान श्री राम ने समुद्र देव से मदद मांगी तो समुद्र देव ने बताया कि आपकी सेना में नल और नील ऐसे प्राणी हैं जिन्हें इस पुल के निर्माण की पूरी जानकारी है। समुद्र देव ने भगवान राम से कहा कि नल और नील आपकी आज्ञा से सेतु बनाने के कार्य में अवश्य सफल होंगे। दोस्तों, आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि रामसेतु का निर्माण महज पाँच से छह दिनों में ही पूरा हो गया था और इस बात को अमेरिकी वैज्ञानिकों ने भी स्वीकार किया है। आपको बता दें कि समुद्र की लंबाई लगभग सौ योजन है और एक योजन में लगभग तेरह से चौदह किलोमीटर होते हैं, यानी कि रामसेतु का निर्माण चौदह सौ किलोमीटर तक किया गया था। दोस्तों, रावण का वध कर श्रीलंका से लौटने के बाद भगवान राम ने रामसेतु को समुद्र में डुबो दिया था ताकि कोई भी इसका दुरुपयोग न कर सके। यह घटना युगों पहले की बताई जाती है, लेकिन कालांतर में बताया जाता है कि समुद्र का जल स्तर घटता गया और सेतु फिर से ऊपर आता गया। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी जरूर मिली होगी। तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.